नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel cook करो ना में। आज देखिए मैंने आपके लिए एक बहुत ही सुंदर व्यू लाया है। देखिए कितना सुंदर व्यू मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ और उसके बाद हम लोग बनाएंगे एक बढ़िया सा डिश जिसका नाम है BAKED YOGHURT. ये एक मीठा डिश है। अब इसके लिए आपको क्या चाहिए देख लेते हैं। आपको चाहिए YOGHURT या फिर कर्ड 400 ग्राम, और उसके बाद आपको चाहिए CONDENSED MILK 400 ग्राम, और आपको MILK लेना है 200 एम एल। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे जिसमें कि हम पहले CONDENSED MILK डाल लेंगे। और ये डिश जो है बड़ा ही सिंपल सा डिश है, बहुत ही जल्दी बन जाता है, आपको कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। और आपको जस्ट इसमें ध्यान रखना है जो कि इसका रेशियो, आपने यहाँ पे जितना दही लिया है आपको उतना ही CONDENSED MILK लेना है और उनका आधा, मतलब 400 ग्राम दही है तो 400 ग्राम CONDENSED MILK और 200 एम एल दूध लेना है, 200 एम एल। ठीक है, आप एकदम ध्यान से इसका मतलब सुन लीजिए जो भी मैं कह रहा हूँ और उसको फॉलो कीजिए, बहुत ही प्यारा डिश बने। अब देखिए मैं इसमें जो है दही डाल रहा हूँ ये CONDENSED MILK के टिन में ही, क्यों, ताकि मुझे आसानी हो आपको समझाने में कि कितना मैं दही ले रहा हूँ और कितना CONDENSED MILK। देखिए फुल पूरा का पूरा ये टिन मैंने CONDENSED MILK डाल दिया था और इसी में ही मैं भर के दही डाल रहा हूँ ताकि आपको जो है एक हिसाब आसानी से मिल जाए। देखिए एकदम दही को डालकर हमने ऐसे दबा दिया है ताकि आपको प्रॉपर जितना आपका मिल्कमेड था या फिर CONDENSED MILK था और उतना ही आपको जो है दही डालना है। देखिए बराबर इसमें दही ऐसे भर लेंगे, पूरा का पूरा आपको भर लेना है ऐसे। देखिए ऐसे आपको भर लेना है। अब इसे हमने भर दिया है। अब ये हमारा हो चुका है। जितना CONDENSED MILK था उतना ही हमने कर्ड अब ले लिया है, ये हो चुका है बस। अब जो है हम इसमें जो है CONDENSED MILK के साथ दही को डाल देंगे। देखिए दही हमने डाल दिया है। अब हम दूध को भी ऐसे ही करेंगे जैसे दही को किया है। देखिए सारे दही को एकदम अच्छी तरह से आपको निकाल लेना है, एकदम बढ़िया सा निकाल लेंगे। देखिए जैसे कि मैंने कहा दूध भी वैसे ही लेंगे। अब हमें दूध कितना लेना है, हाफ। तो इस टिन का हाफ हमें लेना है, मतलब 200 एम एल इसमें आ गया है, हाफ टिन हमने इसमें लिया है। अब इसमें जो है हम दूध भी मिला देंगे।
अब ऐसे दूध भी डाल दिया है, सब कुछ आ गया। जस्ट तीन इंग्रेडिएंट है आपके पास, CONDENSED MILK, कर्ड या YOGHURT आप ले सकते हो और MILK है हमारे पास। बस ये तीनों को लेकर हमें ऐसे विस्क से अच्छी तरह से विस्क कर लेना है। ऐसे थोड़े से आप अच्छी तरह से विस्क करिए ताकि कोई लम्स ना रहे इसमें, कोई भी दाना ना रहे, एकदम स्मूथ हो जाना चाहिए। और उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। देखिए दोस्तों, आपके लिए मैं बहुत अच्छी अच्छी डिश ला रहा हूँ और आगे भी लाता रहूँगा, तो आपका इसका नोटिफिकेशन मिले इसके लिए आपको क्या करना है, जस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमेशा और बेल बटन जरूर दबाइए। बेल आइकन आप देखो घंटी होगा बगल में, उसे आप ऑल में दबा दीजिए, आपको हमेशा आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा। अब देखिए मैंने एक ऐसा कंटेनर मोल्ड ले लिया है और इसमें मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं इसमें थोड़ा सा बटर लगा रहा हूँ। ठीक है, बटर लगाने का रीज़न ये है कि आप जब YOGHURT को इसमें जब मिक्सचर को डालो तो उसे हम बेक करेंगे। ठीक है, तो बेक करते के बाद क्या होगा कि ये आसानी से निकल जाएगा आपके इससे मोल्ड से। ठीक है, और ये देखिए आपको अपनी उंगलियों से अच्छी तरह से उस बटर को जो है फैला लेना है। अब देखिए ये मिक्सचर जो हमने बनाया है, अब इसमें हम ये भर देंगे। हमारा मिक्सचर टोटल एक केजी तक आ गया, 400 ग्राम दही, 400 ग्राम CONDENSED MILK और 200 एम एल MILK, तो ऑलमोस्ट अराउंड एक केजी हो गया है। ठीक है, तो ये लेकिन आप सोचोगे एक केजी तो बहुत बन जाए, लेकिन नहीं, ये आप जब खाओगे ना, चार लोग अगर बैठकर खाओगे, ये एक केजी आप ऐसे खा जाओगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा। अब ये देखिए टेम्परेचर हमें 180 degree celcius मेंटेन करना है और अवन के अंदर आपको ऐसे डाल देना है। आपके घर में अवन है तो ठीक है, अगर ना हो तो क्या करेंगे कि हम लोग जैसे कुकर में केक बनाते हैं ना, वैसे करेंगे। जस्ट कुकर लेंगे, कुकर के अंदर या तो थोड़ा सा बालू डाल देंगे, सैंड, या फिर चार पांच पत्थर रख देंगे और उसके ऊपर ये जो है मोल्ड हम बिठा देंगे और ढक्कन को जो है उल्टा कर कर ढक देंगे। और उसमें भी करीबन आपको 15 से 20 मिनट लगेंगे और इसमें भी अवन में भी 15 से 20 मिनट लगेगा। आपको चेक करना है, देखिए ऐसा एकदम सॉफ्ट हो जाना चाहिए, एकदम वॉबली का टेक्सचर होना चाहिए। देखिए ऐसे हिलना, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और हमने बटर डाला है इसलिए देखिए कि उसमें चिपक भी नहीं रहा है। और ये डेजर्ट देखिए हमने ऐसे प्लेटिंग किया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही प्यारा देखने में भी लगता है और खाने में तो बहुत अल्टीमेट है। आप मेरे बात मानिए, कभी भी आप बहुत ही सिंपली बना सकते हो। आपके घर में मेहमान आ रहे हैं तो आप ये सब बनाओ, आपको कोई झमेला नहीं है, बहुत ही आसानी से बना दोगे और एकदम फटाफट बन भी जाता है और लोग खाकर मतलब आपकी तारीफ करते हुए नहीं थकेंगे, ये तो मैं गारंटी दे सकता हूँ।
और आप भी जब खाओगे, आप एक बार नहीं खाओगे, आप खाते रह जाओगे, ऐसा है। तो दोस्तों, आपके लिए मैं हमेशा ऐसे ही वीडियोस लाता रहूँगा। तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।